एह् ओह् बीजेपी ही जेह्ड़े सत्त एमएलए कश्मीरियें अग्गें बिकियै क्रॉस वोटिंग करियै डोगरें पगड़ी तोड़ी बेची आए, गौ मास तोड़ी इ'नें चक्खी लेआ, आखन लगे खा लो भाई सानू पता नहीं चलेआ। आप सवाल पूछोगे तो आप भी देशद्रोही बन जाओगे। सर्टिफिकेट जो क-, कोरोना में जो भारतीय जनता पार्टी बांट रही है ना, तो मुझे लगता है ऐसा ना हो कि आपको वो अपने कार्यालय में बुला के ऐसा सर्टिफिकेट दे जाएंगे, देव तू भैया देशद्रोही, तू पाकिस्तान दी गल्ल करना, तू बीजेपी दे खिलाफ दी गल्ल करना। फिर उइयो चंद्र प्रकाश गंगा रिबन कट्टने, मठाई खाने, लड्डू मूंहै लगा पौन ते मूंह अग्गें करी लेआ। दस मिंट गै, दस मिंट लेई स-, बुलाओ सारे पत्रकारें, देओ मौका सवाल पुच्छने दा, लेकिन नेईं देआ करदे ना, उ'ऐ दो चार बंदे सज्जे खब्बे रक्खे दे।
तो ये कैसे मुख्यमंत्री टोल हटा देंगे?
चिट्ठी लिखी दी रविंदर रैना होरें, नितिन गडकरी होरें पुज्जा करदी ऐ, मिगी लग्गा दा हाल्लै शायद ओह् कोविड आई गेआ ना ते नेईं पुज्जी, रस्ते कुतै जाम शाम बंद ही, हाईवे बंद कीते दा, इक स्टेट दूए बिच नेईं आन देआ ते ओह् चिट्ठी रुकी गेदी, नेईं ते भेजी दी इ'नें। और इनके चंद्र प्रकाश गंगा जी पहले टोल उखाड़ने जाते थे, यार डोले कुंजी कुंजी जाना भन्नी इन्ना। मुझे समझ नहीं लगता, जम्मू को मंदिरों का शहर कहा जाता था, आज मंदिरों को शहर को आपने टोल शहर बना दिया। अक्सर आखा पुज्जनी कोल्लै पता पुज्जनी, जि'यां चुनाव आना चिट्ठी दिल्ली पुज्जी। पाकिस्तान जिंदाबाद दे नारे इक मंदिर जिसी आखदे अस विधानसभा ओह्दे अंदर लग्गी गे। तुस किस किस जगह उप्पर रविंदर रैना गी माफ करने हो? हमारे
जिस प्रकार से अभी आप हमें हमारे साथ बैठे हैं, इस प्रकार से रविंदर रैना, अ, भी हमसे बातचीत करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, व्यवस्थाएं होती हैं, सबकी होती हैं।
नहीं नहीं वो, वो व्यस्त हैं, टोल तोड़ना जेसीबी लिया दे खरा टैरा ही ब्हा भरा दे हून व्यस्त होई सकदे, मन्ना दा मैं बी, लेकिन
नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की जब जम्मू कश्मीर में 2008 की अगर हम बात करें तो तब सरकार थी और एक पॉलिसी लाई गई, जिस पॉलिसी का नाम रखा गया न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी। उसके बाद जब पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार सत्ता में आई जम्मू कश्मीर में, तो इस न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी को अमेंड किया गया और उस पॉलिसी का नाम रखा गया एसआरओ 202। अब फिर से उस पॉलिसी को अमेंड किया गया है और अब एक और नाम सामने आया है। जब एसआरओ 202 सामने लाया था तब उस समय डिप्टी सीएम यानी कि जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर निर्मल सिंह थे, उन्होंने आधिको-, आधिकारिक रूप पे इसकी पुष्टि की थी कि एसआरओ 202 जम्मू कश्मीर में नई पॉलिसी आई है। अब भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि एसआरओ 202 को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया है, लेकिन असली मुद्दा अब शुरू हुआ है, क्योंकि जो इंस्ट्रक्शंस अब सामने आ रही हैं, अब वो इंस्ट्रक्शन जो है अगर आप पढ़ेंगे या आपने पढ़ी होंगी तो असल झोल जो है अब शुरू हुआ है उस एसआरओ 202 को लेकर। इसी सब पर चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए इस समय हमारे साथ यंग पैंथर्स पार्टी के यंग नेता और जम्मू कश्मीर के उप प्रधान पैंथर्स पार्टी के Partap सिंह हैं, इनसे बात करेंगे। Partap, पहले एक पॉलिसी आती है, उसका नाम अलग होता है, उसी को अमेंड करके दूसरा नाम रखा जाता है। अब फिर से अमेंडमेंट हुआ है और भारतीय जनता पार्टी तो कह रही है कि जड़ से उखाड़ के फेंक दिया, लेकिन जो नया नोटिफिकेशन आया है असल झोल तो अब इस नोटिफिकेशन में है।
देखिए देव जी, सबसे पहले तो आप ही ने सारी चीज़ों को पूरा ब्रीफ कर दिया कि किस तरह से युवाओं को धोखा दिया गया, किस तरह से ये न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी जो थी उसको पहले तरोड़ा मरोड़ा गया, फिर एक चुनाव लड़ा गया, फिर एस आर ओ दो सौ दो को तरोड़ मरोड़ किया गया, फिर अब चुनाव आने ही वाला है क्योंकि जम्मू कश्मीर में कोई स्थिर सरकार है नहीं है। तो ये चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी झमेला दे रही है और सिर्फ एक दो इक्का दुक्का अपने, अ, डोगरी आखदे चेले चवंटे चैनलें गी इंटरव्यू देइयै उत्थै बड्डी बड्डी फड़ा मारी ओड़नियां, ओह्दे कन्नै कम्म नहीं चलदा। रविंदर रैना मजा तां ही थुहानू बी कुतै इंटरव्यू दिंदे, मिगी सुनने गी आया थुहानू ते खैर ओह् दूरा दूरा निकली जंदे, ते जेह्ड़ा कोई सवाल पुछदा उसी रविंदर रैना होर जवाब देने दा मादा नहीं रखदे ऐ, सिर्फ अपने जेह्ड़े सज्जे खब्बे जां जिंदे कन्नै चाह् शाहियां पीतियां उ'नेंगी गै इंटरव्यू दिंदे। ते मिगी लग्गा करदा देव जी एह् बड़ा भारी इक मजाक करा करदे। बीजेपी दावा करा करदी, उसलै दावा करदी जे सारें गी बुलाइयै सारी करै ना इक बड्डी जेही प्रैस कांफ्रेंस, हर इक बंदे गी मौका देऐ ना सवाल पुच्छने दा। ओह् ऐसे ऐसे बच्चें गी सवाल पुच्छने, पुच्छने दा मौका दिंदे जेह्ड़े कायदा आह्ला पढ़ा दे होंदे, जाइयै बनियै फटोफट सवाल जी आपूं गै सवाल लिखियै देना, भाइया एह् पुच्छेआं, कन्नै बाह्र जाइयै भाई चाह् कन्नै पीनी आ। एह् बीजेपी दी हालत ऐ। तुस किस बीजेपी दी गल्ल करा करदे?
अच्छा Partap जी, अभी, अ, रिसेंटली जो ये नोटिफिकेशन आया है हमने भी पढ़ा है, जहाँ तक अब हम, हमें समझ आया है, पहले एस आर ओ के, एस आर ओ 202 के मुताबिक 5 साल किए गए थे, अब उनको रिड्यूस करके 2 साल किया गया है। लेकिन जो अहम बात इसमें, जो अहम क्लॉज इसमें ये है कि 2 साल तक आपको उसी के मुताबिक चलना पड़ेगा और उसके बाद आपको एक अंडरटेकिंग देना पड़ेगा, और अगर उसके बाद अगर प्रशासन के पास, सरकार के पास कोई पोस्ट आती है तो वो आपको कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज आपको निकाल दिया जाएगा, डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। सही मजाक तो अब शुरू हुआ है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने मजाक एक सिर्फ युवाओं के साथ जहाँ पे नहीं किया, भारतीय जनता पार्टी ने मजाक तब तक जम्मू कश्मीर के साथ तब तक किया जब इनकी न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी को जब इन्होंने अमेंडमेंट पिछली सरकार में आई थी, जो जब एनसी और कांग्रेस की सरकार थी और उप मुख्यमंत्री जब डॉक्टर निर्मल सिंह जी थे, ये वही उप मुख्यमंत्री थे जिनके साथ पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे, ये वही भारतीय जनता पार्टी और वही उप मुख्यमंत्री थे जहां बीफ पार्टी हो गई, ये कहते रहे हम ऊपर वाले छत में थे, हमें पता नहीं चला। ये वही रविंदर रैना जी हैं जो ये कहते थे मैं टोल पुट्टी छोड़ना। ये वही रविंदर रैना जी हैं जो बार बार झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोल, बोले जा रहे हैं और सिर्फ दावे किए जा रहे हैं। वो, वो भारतीय जनता पार्टी जिन्होंने इन डेली वेजेस के बीच में जाके कहा था कि हम आपके लिए पॉलिसी लाएंगे, आज वो डेली वेजेस कहाँ गए? आज कहाँ गए वो उनके लिए जो नीति और नीयत ये ला, ला रहे थे कि हम जम्मू के लोगों को लेकर हम बड़े संजीदगी दिखा रहे हैं, हमने कश्मीर के लोगों की विचारधारा बदल दी है। अब इन्होंने यहाँ तक भी कहा था कि हम जितने भी डेली वेजेस हैं हर एक को हक देंगे, उनके साल जो हैं वो जाया नहीं जाएंगे। आज क्या दिया? पंज साल दी रिलैक्सेशन दे रही है, इक लालीपॉप दे रहा पाइया जित्थै तू बीह् पच्ची साल चूसेआ लै पंज साल होर चूसी लै, एह् दित्ता रविंदर रैना ने। में आखा करना बीजेपी दा कोई दीन धर्म नहीं है, एह् सिर्फ ओह् झूठ आखदे ना बीजेपी मतलब बेचो जनता पार्टी। एह् ओह् हे जेल्लै दो ज्हार अट्ठ बिच बम बम बोले दी एजिटेशन होई, ग्यारहां एम एल ए बने, जाइयै उत्थै सत्त दे सत्त सिद्धे सिद्धे क्रॉस वोटिंग करी आए, रेही गे पिच्छें त्रै चार, बापस आई इलैक्शन कन्नै जफ्फी पाई बापस लेई ले, एह् ओह् बीजेपी आह्ले हे। मिगी समझ निं लगदी एह् लोकें बिच कि'यां आंदे। अस आखने, में अज्ज बी आखा करना कि मजा तां ऐ, दिक्खो तुस मिगी सवाल पुच्छा करदे ओ, लेकिन रविंदर रैना मजा तां ना थुहानू बी सद्देआ, देव जी आओ, तुस लोकें गी सवाल पुच्छा, विपक्ष आह्ले पुच्छा दे।
हम भी जाते हैं, हम भी जाते हैं रैना जी के पास, हम भी सवाल पूछते हैं उनसे, ऐसी बात नहीं है।
लेकिन लेकिन इंटरव्यू नहीं दिंदे देव जी, इंटरव्यू नहीं दिंदे, में दिक्खेआ नहीं, सिर्फ दो चार में रखे दे।
नहीं, इंसान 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 व्यस्त भी रहता है, शायद समय नहीं लगा होगा।
नेईं मन्नी लैओ मेरी गल्ल। महाराज, मन्नी भाई साहब, इक्कै टैग रेही गेआ बेह्ले रौह्ने, बाकी सारे व्यस्त, बाकी लेई तुं'दे लेई बी व्यस्त, बाकियें लेई बी व्यस्त, पर इक दो लेई बेह्ले। यार केह् गल्ल करा दे तुस बी मन्नी लैओ हां एह् गल्ल मेरी।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
नेईं मन्नी लैओ देव जी, मन्नी लैओ, मन्नी लैओ।
हम जाते हैं रविंदर रैना जी के पास, उनसे हम बातचीत करते हैं और कुछ समय वो हमारे साथ बातचीत करते हैं, इंटरव्यू भी करते हैं और कुछ समय व्यस्त, अपनी व्यस्तताएं रहती हैं शख्स के।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखो
लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है यहाँ पर कि अब जो कहा गया भारतीय जनता पार्टी के द्वारा और एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा भी कहा गया कि जितनी भी नई रिक्रूटमेंट्स होंगी वो एस आर ओ दो सौ दो के तहत नहीं होंगी। लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि जो पहले के पहले के एस आर ओ दो, एस आर ओ दो सौ दो के मुताबिक जितने भी एम्प्लॉयज़ लगे हैं उनका क्या होगा?
देखिए, जो पहले के जिनके चार साल हो चुके हैं, किसी के तीन साल हो, जिसके तीन हो गए उसका एक साल इन्होंने रखा, बाकी दो का इन्होंने कहा कि वो उसका क्लेम नहीं कर सकता, उससे वो अंडरटेकिंग ले रहे हैं। वही चीज़ इन्होंने कईयों के चार साल हो गए, उनके आपने दो साल सीधा सीधा जाया कर दिए, और आने वाले जो लोग हैं उनके लिए आपने दो साल का प्रोविजन पीरियड जो रखा उसमें आपको कोई मेडिकल का नहीं मिलेगा, टी ए डी ए नहीं मिलेगा, ना आपको कोई इंक्रीमेंट मिलेगा। वही पीछे वाले दो साल जिनके हो चुके हैं उनके लिए भी आपने ये पॉलिसी लगा दी। और जिस तरह से आपने भी जिक्र किया, मैं भी कर देता हूँ कि इन्होंने कहा कि जो दो साल के प्रोविजन पीरियड में अगर पूरी कंप्लीट होने के बाद जब तक वो अंडरटेकिंग नहीं देगा तो उसका प्रोविजन पीरियड कंटिन्यू चलता रहेगा, और अगर पोस्ट नहीं हुई तो उसको वहाँ से डिस्चार्ज भी कर दिया जाएगा। हालांकि इन्होंने अपील के लिए प्रावधान रखा है, लेकिन जब आप किसी को निकाल देंगे तो वो मुझे समझ नहीं लगता वो कहाँ के चक्कर काटेगा। ऑलरेडी जम्मू कश्मीर का युवा, जहाँ तो आप देखिए पीएचई डेली वेजर वो बाहर बैठे हुए हैं, पीडीडी के डेली वेजर बाहर बैठे हैं, इस तरह से बाकी जितने भी नौजवान हैं। अब देखिए हर साल कितने ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट युवा होता है जम्मू कश्मीर में, पूरी तरह आप देख लीजिए कितने पी पीएचडी लोग क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन फिर भी जम्मू कश्मीर के सरकार के पास कोई पॉलिसी नहीं। यही मोदी साहब कहते थे सालाना दो करोड़ नौकरियां देंगे, अब इन्होंने एक नया लालीपॉप दे दिया, असें दस हज़ार नौकरी देई ओड़ी, महाराज दिक्खो असें दस हज़ार नौकरियां दी। जेके बैंक इ'यां ने अपना इ'यां बनाई लेदा, इ'यां कोई सक्के पुत्तरा दा घर होंदा, इक बड्डे घर लेई लै, बड्डे पुत्तरा कोल लेई लै, कोई निक्के पुत्तरा, किसी को उठाते हैं एक्सटेंशन दे देते हैं, किसी को लगाते हैं कि, किसी चेयर पे लगा देते हैं। जेके बैंक को इन्होंने पॉलिटिकल बैंक, मैं कहता हूँ जेके बैंक ने उसको आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी बैंक कह दिया जाए तो मुझे लगता है ज़्यादा लाजमी होगा, क्योंकि पिछले जो जिसमें जम्मू के लोगों को हक मिल रहा था, गवर्नर महोदय ने कहा, अपना बंदा हा, अपने बंदे ने आखेआ कि जेह्दे च जम्मू लोक आए दे हे ओह् लिस्ट अबालिश होई, ओह् लिस्ट कैंसल होई।
आप कैसे कह सकते हैं कि अब आपने जो 1500 1800 पोस्टें निकाली हैं उसमें आप क्या अनुमान लगाएंगे, क्या सिर्फ 2000 लोग अप्लाई करेंगे? पिछले जब निकाले थे उसमें 80,000 के करीब आवेदन आए थे, इस बार भी 80 से 90,000 आवेदन आएंगे और आप दे क्या रहे हो, मुंह के, ऊँट के मुंह में जीरा।
बिल्कुल।
तो सरकार की कोई भी नीति है जो युवाओं को लेकर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आने वाले चुनाव के मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसीज़ बनाते हैं। इन्होंने देखा शायद चुनाव की सरगर्मियां आना शुरू हो गई हैं, कोविड है तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं देरी हुई, अदरवाइज़ चुनाव की इनको वो महक जो थी भारतीय जनता, क्योंकि आज की डेट में प्रजातंत्र सिर्फ नाम का रह चुका है। भारतीय जनता पार्टी जब से हिंदुस्तान में आई है तब से आप देखिए जम्मू कश्मीर में 370 टूटने के बाद इन्होंने किन-, कितने कानून बनाए। कानून बनाना विधायक का कमा-, काम होता है, विधायक है नहीं है, कानून ब्यूरोक्रेसी बना रही है, वो ब्यूरोक्रेसी जो किसी से ढंग से बात नहीं करती, लोगों से जुड़ी हुई नहीं है। तो मुझे तो सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है। रविंदर रैना जी तो नच्चा दे इशारें पर दिल्ली आह्ले जो आखेआ ते उ'नें नच्चा, जस मैन है भाई, सिद्धी गल्ल ऐ, ते जस मैन है, जस मैन करना आई है। बाकी रविंदर रैना जी अगर इतनी संजीदगी जम्मू के साथ रखते हैं तो मुझे लगता है एक ओपन पत्र आपका उनके साथ नहीं हुआ, शायद आपने कोशिश की होगी, उन्होंने दिया नहीं होगा। अब मुझे लगता नहीं है शायद आपका चैनल ना बंद हो जाए, मैं ज़्यादा बोलूँगा दूसरे रविंदर कन्नै फड़का कड्ढी लेआ।
नहीं, नहीं, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। बात, बात करते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि, अ, इंसान की व्यवस्थाएं बहुत होती हैं, जिस प्रकार से अभी आप हमें हमारे साथ बैठे हैं, इस प्रकार से रविंदर रैना, अ, भी हमसे बातचीत करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, व्यवस्थाएं होती हैं, सबकी होती हैं।
लेकिन अगर नहीं, नहीं, वो, वो व्यस्त हैं, टोल तोड़ना जेसीबी लिया दे खरा टैरा ही ब्हा भरा दे हून व्यस्त होई सकदे, मन्ना दा मैं बी, लेकिन ओपन पत्रकार वार्ता करी सकदे ना, अक्सर करदे। हून उन्होंने युवा, अ, संवाद रैली गी संबोधित कीता तां व्यवस्था नहीं ही, ब्लड डोनेशन दे कैंप लाए तां व्यवस्था नहीं ही। पंज मिंट दस मिंट गै, दस मिंट लेई बुलाओ सारे पत्रकारें, देओ मौका सवाल पुच्छने दा, लेकिन नेईं देआ करदे ना। उ'ऐ दो चार बंदे सज्जे खब्बे रक्खे दे। मेरी गल्ल मन्नी लैओ देव जी, एह् जेह्ड़े लोक ऐ पत्रकार नेईं ऐ, में बी आखना नेईं ऐ में पत्रकार, एह् खाली बीजेपी दा प्रोपोगंडा। में आखां अगर इ'नेंगी स्पोक्स पर्सन आखी दित्ता जा ते बड़ी अच्छी गल्ल होऐ, साढ़े कन्नै बैठे रहो। लेकिन देव जी सीधी सी बात है, अगर आप ज़्यादा सवाल पूछोगे, विपक्ष सवाल पूछ रहा है तो वो देशद्रोही है, आप सवाल पूछोगे तो आप भी देशद्रोही बन जाओगे। सर्टिफिकेट जो क-, कोरोना में जो भारतीय जनता पार्टी बांट रही है ना, तो मुझे लगता है आ-, ऐसा ना हो कि आपको वो अपने कार्यालय में बुला के ऐसा सर्टिफिकेट दे जाएंगे, देव तू भैया देशद्रोही, तू पाकिस्तान दी गल्ल करना, तू बीजेपी दे खिलाफ दी गल्ल करना। ते सोची लैओ तुसें,
वो तो जनता, वो तो जनता डिसाइड करेगी कि हम देशभक्त हैं या देशद्रोही हैं।
ते ताईं आखा करना सवाल तुस विपक्ष कन्नै पुच्छा दे, अस ते उम्मीद करने कि रविंदर रैना जल्दी, एह् अक्सर ओह् बड़ा बड्डा तुं'दा बड़े फालोवर्स न देव जी, मिगी लगदा कि ओह् शायद थुहानू दिक्खा दे बी होने, सुना दे बी होने।
और इक ओपन पत्रकार वार्ता बुलाङन और जल्दी गै जनता दे सवालें दा जवाब देङन। अस बी एह् उम्मीद करने। और नमां जेह्ड़ा एसओ 192, 193, 194 जो सरकार ने अभी लाया है, ये युवाओं के साथ धोखा है और युवाओं के साथ एक फ्रॉड है, क्योंकि इन्होंने जब एसआरओ 202 लाया था, ये वही डिप्टी सीएम निर्मल सिंह जी थे जिन्होंने कहा एसआरओ 202 लाने का मतलब ये है कि हम हजारों की तादाद में युवाओं को नौकरियां देंगे, उनके एडजस्टमेंट करेंगे ताकि उन्हें कहीं ना कहीं दर दर की ठोकरें ना खानी पड़े। लेकिन एसआरओ 202 आने के बाद कितनी रिक्रूटमेंट हुई आपके सामने है। वही आज वही सवाल है।
और ऐसा लग रहा है कि ये सिर्फ नाम बदलने के लिए ही रखा गया था एसआरओ 202, क्योंकि पहले आया तो, अ, न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी, फिर एसआरओ 202, अब एसओ 192, 3, 4, 2020 कर दिया। मतलब 2020 चल रहा है तो अच्छी बात है 2020, लेकिन नाम बदल के, आप नाम जितना मर्जी बदल दीजिए, लेकिन जो अंदर मटेरियल है उसको तो बदलिए, नाम बदलने से थोड़ा ना कुछ होगा।
देखिए, इन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने कहा हम हाईवे बना रहे हैं, लालीपाप हाईवे आह्ले देई जा दे, टोल उप्पर टोल धरी जा दे। भारतीय जनता पार्टी झूठ के सिवा आज तक ना तो कुछ बोली है। इसलिए जैसे इन्होंने एसआरओ न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी का नाम बदला, एसआरओ आया, फिर एसओ, एसओ 192, 3, 4 आया, इसी तरह भारतीय जनता पार्टी का भी नाम बदल गया। आज की डेट में देव जी भारतीय जनता पार्टी नहीं, बेचो जनता पार्टी नामकरण इनका जम्मू कश्मीर की जनता ने कर दिया है।
इस टोल प्लाजा की आप, अ, बार-बार जिक्र कर रहे हैं, इस टोल प्लाजा पे अगर हम जम्मू की बात करें तो बहुत सारी ऐसी कॉमेडी वीडियोस जो हैं वो यहाँ के कलाकारों ने बनाई है और लोगों ने काफ़ी पसंद किया। अब फिर तो लोग ये भी कहने लगे कि हमारे घर के पास भी एक टोल प्लाजा लगा दो, हमें भी वहाँ पर टोल प्लाजा चाहिए। बहुत सारी वीडियोस, फनी वीडियोस आपने भी देखी होंगी।
देखिए, बिजली महकमे को इन्होंने प्राइवेट कर दिया पहले ही।
वो, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं अभी भी, पीडीडी डिपार्टमेंट।
आप देखिए, डिपार्टमेंट तो कर रहा है, लोड तो जनता पे है ना, लोड जनता पे है। आपने जीएसटी लाया पूरे देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने, हजारों युवा बेरोजगार हो गए। आपने नोटबंदी की, हजारों के करीब युवा जो थे तब भी बेरोजगार हो गए और कई डेथ्स हो गई हैं। ठीक है, मान लीजिए वो देश हित में इन्होंने कहा, क्योंकि आज की डेट में जो भारतीय जनता पार्टी कहती है वही देश हित में, बाकी तो कुछ है ही नहीं। लेकिन उसके बाद भी इन्होंने टोल, एक टोल, दो टोल, तीन टोल, अब तो अखनूर में जहाँ पे इन्होंने वो भी, अ, एसडीएम साहब, अ, थोड़े दिन पहले गए थे, वहाँ इन्होंने जगह को आइडेंटिफिकेशन कर लिया, अखनूर में भी टोल लग रहा है। मुझे समझ नहीं लगता, जम्मू को मंदिरों का शहर कहा जाता था, आज मंदिरों को शहर को आपने टोल शहर बना दिया। और इनके चंद्र प्रकाश गंगा जी पहले टोल उखाड़ने जाते थे, यार डोले कुंजी कुंजी जाना भन्नी ना, फिर वही चंद्र प्रकाश गंगा रिबन कट्टने, मिठाई खाने, लड्डू मुँह लगा पौन ते मुँह अग्गें कर लिया। ये वही चंद्र प्रकाश गंगा, यही, अ, रविंदर रैना जी सरकार आन दियो अस तोड़ी ना।
मतलब लेकिन एक बात समझ नहीं आ रही यहाँ पर कि रविंदर रैना जी कहते हैं कि जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, जब भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री जम्मू कश्मीर में होगा, तब हम टोल प्लाजा को उखाड़ फेंकेंगे। जहां तक हमारी जानकारी है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो है वो केंद्र सरकार के अधीन होती है, प्रदेश के नहीं। तो ये कैसे मुख्यमंत्री टोल हटा देंगे?
चिट्ठी लिखी दी रविंदर रैना होरें, नितिन गडकरी होरें पुज्जा करदी ऐ। मिगी लग्गा दा शायद ओह् कोविड आई गेआ ना, ते नेईं पुज्जी, रस्ते कुतै जाम शाम बंद ही, हाईवे बंद कीते दा, इक स्टेट दूए बिच नेईं आन देआ दी, ते ओह् चिट्ठी रुकी गेदी, नेईं ते भेजी दी इ'नें। अक्सर आखा दे, पुज्जनी कोल्लै पता? पुज्जनी जि'यां चुनाव आना, चिट्ठी दिल्ली पुज्जी जानी। टोल फिर बी निं हटना, लेकिन चिट्ठी पुज्जी जानी, उ'ऐ लेई जाना ना। महाराज दिक्खो, असें टोल चिट्ठी लिखी पुज्जी, टोल तोड़ना, रविंदर रैना आखा दे ना साढ़ा मुख्यमंत्री औंदे, सैंटर कोल मैह्कमा, मंत्री इंदा, सरकार इंदा, टोल तोड़ना 2 मिंट दी गल्ल ऐ, इक बारी बोलन टोल हटी जंदा। लेकिन इंदी नीयत बिच खोट ऐ, इंदी नीयत बिच बेईमानी ऐ। एह् ओह् बीजेपी ही जेह्ड़े सत्त एमएलए कश्मीरियें अग्गें बिकियै, क्रॉस वोटिंग करियै, डोगरें दी पगड़ी तोड़ी बेची आए, गौ मास तोड़ी इ'नें चक्खी लेआ, आखन लगे, "ख'ल्ल होआ, सानूं पता निं चलेआ।" पाकिस्तान जिंदाबाद दे नारे इक मंदर जिसी आखदे अस विधानसभा, ओह्दे अंदर लग्गी गे। तुस किस किस जगह उप्पर रविंदर रैना गी माफ करगे? महाराज, भगवा पाने कन्नै हिंदू निं बनन होंदा। असल हिंदू ऐ जेह्ड़ा हर कुसै गी कन्नै लेइयै चलदा और हर धर्म दा सम्मान करदा और सब तों पैह्लें अपने मातृभूमि दे प्रति ओह् ना अपना आप गी समर्पित करदा। एह् थोह्ड़ी होंदा भगवा पाई लेआ, महाराज, जम्मू दा ठेकेदार में आं, जम्मू दे लोकें दा दर्द तुसें निं जानेआ, जम्मू दे लोकें दी, केह् चांह्दे जम्मू दे लोक, ओह् तुस निं करी पाए। टोल तुसें लाई दित्ते, जीएसटी, शराब दी दकानां बी लगे खलान, हून लोकें रौला पाया, थोह्ड़ी शर्म आई, नेईं ते एह् ते शराबा बिच डोबन लगे हे जम्मू कश्मीर। केह्, केह् तुस इं'दे कोल एक्सपैक्टेशन करनी? असें तां आखेआ बीजेपी दा नांऽ जेह्ड़ा ओह् चेंज करियै बेचो जनता पार्टी ऐ, जनता ने अज्ज रक्खी दित्ते दा, इ'नेंगी चुनाव आन देओ। बाकी उप मुख्यमंत्री इं'दे रेह्, एह् उइयो उप मुख्यमंत्री सरकार हे, पंजी नमूने हे, त्रै कट्ठे, दो कट्ठे कीते न श्रीनगर आह्ले, इक पवन गुप्ता गी लैता, 28 28 बराबर, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं बनाई पाए। उल्टा मुफ्ती होर आखा दे पाकिस्तान दा शुक्रिया, हुर्रियत आह्लें दा शुक्रिया, ते चुनाव होई गे, बोली नहीं पाए। महाराज, एह् ओह् तिल न, उ'नें तिलें बिच तेल नेईं रेह्दा, इं'दे गोड्डे घस्सी गेदे, दमाग सुस्त होई गेदा। तुस मन्नो एह् गल्ल, भारती जनता पार्टी पूरी तरह कन्नै बौखलाई गेदी, एह्दा जमीनी सतह पर कुछ निं ऐ, सिर्फ और सिर्फ इक एह् हिंदू दा ते नैशनल दा सर्टिफिकेट बनदे। ते मिगी लगदा शायद 60 साल दी कांग्रेस ने किश निं बनाया। जिस धरती, जिस सड़क उप्पर जां जिस पानी, नलके, बिजली तुस डैम गी यूज़ करा दे ओ ना, मिगी लग्गा दा एह् सुखने बिच बना करदे हे। कांग्रेस ने बनाया किश निं ऐ। मिगी समझ निं लगदा बीजेपी दा, देव जी, एह् सवाल किस नीयत कन्नै पुछदे? 14 दे बाद दस्सो किन्ने एम्स बने? अज्ज एह् जम्मू दा बनने आह्ला हा, हाले धोड़ी लटके दा। सैंट्रल यूनिवर्सिटी मरी, अस डांगा खाई। एह् रविंदर रैना जी उस टाइम उप्पर सैंट्रल यूनिवर्सिटी आंदोलन समिति दे बिच एह् उसदे प्रचारक रेह् और में उस समिति दा सचिव रेह्दा। में बड़ा बखूबी इं'दे कन्नै कम्म कीते दा, लेकिन उस सैंट्रल यूनिवर्सिटी अज्ज धोड़ी मुकम्मल निं होई पाई ऐ। केह् कीता इस बीजेपी ने? किन्ने नमें कालेज बनाए? बार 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 असें पाकिस्तान गी जवाब देना, देना हा जवाब भाई हून चीन गी।
इक दिन आखदे महाराज ना उं'दी उत्थै अस गे, ना ओह् साढ़े बिच आए, फौजी साढ़े इ'यां शहीद होई गे, घर बैठे दे ऐ, उ'नेंगी सुखने बिच चाइना आह्ले मारी। इं'दी कथनी और करनी बिच बड़ा फर्क ऐ, इं'दा बोलना और आखना दोनें बिच फर्क ऐ। झूठ और झूठ ऐ रविंदर रैना दा। ते फिर में इ'यै गल्ल आखगा, तुस अज्ज फिर इंटरव्यू करा दे, शायद कुतै उ'न्नै सद्दना होग थुहानूं, सद्दना हून परतियै निं ऐ उ'न्नै, ते भुल्ली जाओ तुस।
अरे नहीं, वो बुलाते हैं।
बुलाते हैं, खाली चाह् पीने इंटरव्यू करो, जे सवाल पुच्छने तुसें फिर निं बुलाना उ'नें थुहानूं। तुसें पिच्छे जे पुच्छे ताईं में थुहानूं आखेआ ना एस आर ओ दो सौ दो पर तुसें ते इंटरव्यू निं कीता। दिक्खेओ दो त्रै ओह् माए कल दे जागत आए दे, में बी आखिर कालेज बिच रेहा, कालेज अध्यक्ष रेहा, में अंदोलन समिति बिच रेहा, में निं दिक्खे ओह् पत्रकार। हून ही दिक्खे चार पंजें दिनें निकले दे जां कोई पंजें छें म्हीने दे, पैह्लें निं दिक्खे। भाई अस बी फेस करदे, अस बी बड़े धरने नारे मारे, तां निं लब्भे ओह् पत्रकार। देव जी मन्नी लैओ गल्ल।
चलिए, तो यंग पैंथर्स पार्टी के उप प्रधान हमारे साथ थे Partap सिंह, और निशाना साधा है भारतीय जनता पार्टी पर एसआरओ 202 को लेकर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने ये कहा कि जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया, लेकिन जो नई नोटिफिकेशन गाइडलाइंस आई हैं, असल झोल तो उसमें है, यानी कि 2 साल तक आपको रखा जाएगा, उसके बाद अगर कोई नई पोस्ट आती है तो आपको रखा जाएगा, नहीं तो आपको डिस्चार्ज भी किया जा सकता है, यानी कि नौकरी से निकाला भी जा सकता है। जहां पर टोल प्लाजा की बात है तो रविंदर रैना ने कहा था कि टोल प्लाजा को उखाड़ के फेंकेंगे, उन्होंने चिट्ठी भी लिखी है नितिन गडकरी को, लेकिन अब Partap का कहना है कि शायद वो चिट्ठी अभी तक नहीं पहुंची है।